मां नर्मदा की पूजा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव पुष्पराज पटेल ने कर वहां से सेमरी हरचंद तक खराब जर्जर सड़क का विरोध करते हुए पदयात्रा निकाली। इस यात्रा का समर्थन नजदीकी गांव सर्रा केसली, मारा गांव, उमरखेड़ी, झालसिर, सतवांसा, पाटनी, सेंटरवाड़ा, चौराहेट, सिलारी, गोल बहारपुर, पालादेवरी, पथराई, झालौन, गुलौन, मेघली, बम्होरे सहित सेमरी के कार्यकर्ताओं यात्रा में साथ रहकर किया। यात्रा का स्वागत रास्ते में पड़ने वाले प्रत्येक ग्राम में हुआ। वहां लोगों ने पुष्पराज पटेल का फूल मालाओं से स्वागत कर सम्मान किया। सेमरी हरचंद पहुंचने पर प्रदर्शन सभा का आयोजन किया गया, जिसमें वरिष्ठ कांग्रेसी रफीक अली ने वंदे मातरम गीत का गायन कर भारत माता की जय के नारे लगाकर सभा की शुरुआत की। सभा को संबोधित करते हुए मंच के माध्यम से मौजूद सैकड़ों लोगों को बताया कि प्रदेश के मुखिया प्रदेश की खस्ताहाल जर्जर सड़क में को अमेरिका जैसी सड़क बता रहे हैं। वही विधायक सेमरी सांगा खेड़ा रोड को वाशिंगटन रोड की उपाधि दे रहे हैं। सोशल मीडिया के माध्यम से भाजपा के कार्यकर्ता सांगा खेड़ा रोड का टेंडर होने की झूठी बात कर रहे हैं। इसी प्रकार विधायक द्वारा पूर्व में सेमरी को नगर पंचायत का दर्जा, सेमरी को थाने का दर्जा दिलाकर श्रेय लेते हुए अपना सम्मान करवा चुके हैं। और देश के प्रधानमंत्री ने दो हज़ार चौदह के सभाओं के माध्यम से कहा था, सौगंध इस मिट्टी की खाता हूँ, देश नहीं बिकने दूंगा। वही उल्टा हो रहा है। देश में हर चीज का प्राइवेटीकरण हो रहा है। अन्य वक्ताओं ने जैसे महंगाई का मुद्दा, किसानों की मूंग तुलाई में भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाया, वही पुष्पराज पटेल ने मंच के माध्यम से बताया कि मेरे द्वारा पैदल यात्रा की घोषणा के बाद विधायक घबरा गए एवं उन्होंने अपने सभी कार्यकर्ताओं को सोशल मीडिया के माध्यम से रोड की झूठी जानकारी टेंडर हो गए वायरल करवाई, पर उन्हें नहीं पता था कि हम लोग पूरी जानकारी निकलवा सकते हैं। गूगल सर्च में सांगा खेड़ा खुर्द रोड की टेंडर आज तक नहीं हुए हैं। इस संबंध में हमने पी डब्ल्यू डी के अधिकारियों से भी चर्चा की है। ये तो वही कहावत हो गई, एक लड़ैया चिल्लाया तो सब चिल्लाने लगे, पता किसी को नहीं था क्या झूठ है क्या सच है। पटेल ने कहा, हमने भी फेसबुक पर एक पोस्ट डाली है जिसमें लिखा है, अगर भाजपा कार्यकर्ता बता दें कि टेंडर हो चुका है, भूमि पूजन करवा दे तो हम इस यात्रा को सेमरी से सागा खेड़ा भाजपा के लिए आभार धन्यवाद यात्रा कर देंगे। सभा के अंत में नगर के वरिष्ठ कांग्रेसी देवेंद्र ओमकार ने अपनी बात रखते हुए यात्रा में साथ रहने वाले प्रदर्शन सभा में मौजूद सभी लोगों का आभार व्यक्त करते हुए धन्यवाद किया। सभा के अंत में वरिष्ठ कांग्रेस जनों ने सेमरी हरचंद से सांगा खेड़ा खुर्द पहुंच मार्ग को शीघ्र बनाने की मांग करते हुए कहा कि रोड नहीं बनने की स्थिति में बड़े से बड़े आंदोलन के साथ कांग्रेस क्षेत्रीय लोगों के समर्थन से फिर मैदान में आएगी।
वो कर रहे हो ऐसा समझ रहे हैं कि वो डरा रहे हैं। सच्चाई तो ये है कि इस क्षेत्र से विधायक जी डरे हुए हैं।
और यकीन मानिए ये उनका अंतिम प्रयास है। अगर इस प्रयास में भी इस क्षेत्र का आदमी जिस ताकत के साथ आज पंद्रह साल तक लड़ता आया है और दोबारा विरोध कर देगा तो निश्चित ही आखिरी खंभा भी ढहेगा और विधायक जी को अपनी असलियत भी समझ में आ जाएगी। और जिस प्यार और मोहब्बत के साथ इस क्षेत्र ने उनको अपने सर पे बिठाया था, अगले चुनाव में होशंगाबाद की टिकट भी कटवा देंगे। मेरा पुनः आज के कार्यक्रम के आयोजकों को बधाइयां और मैं आपको पूर्ण रूप से विश्वास दिलाता हूं कि आपके इस क्षेत्र के विकास की लड़ाई में, आपके इस क्षेत्र की आजादी की लड़ाई में युवक कांग्रेस आपके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ी है। आप जब याद करेंगे हम सब आपके साथ जी जान लगा के लड़ाई लड़ने को तैयार है, चाहे इसके लिए हमें पसीना बहाना पड़े, चाहे खून बहाना पड़े। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
धन्यवाद मुजफ्फर भाई, बहुत ही शानदार ओजस्वी वक्ता। एक और हमारे बीच में किसानों की हमेशा लड़ाई लड़ने वाला एक ओजस्वी वक्ता यहाँ पर मौजूद है और मैं ऐसे ओजस्वी वक्ता को यहाँ पर ससम्मान आमंत्रित करता हूँ, भाई बाबू चौधरी, जिला किसान कांग्रेस के सम्मानित अध्यक्ष भाई बाबू चौधरी।
हेलो, आज सांगाखेड़ा से सेमरी रोड निर्माण के लिए जो आंदोलन किया जा रहा है उसमें हमारे बीच हमारे क्षेत्र की पूर्व विधायक सम्मानीय दीदी सविता दीवान जी, सम्माननीय पुष्पराज पटेल जी, सम्माननीय रणवीर भैया और सभी वरिष्ठ सम्माननीय संतोष चाचा जी और सभी वरिष्ठ को मैं प्रणाम करता हूं। और सबके लिए एक चीज कहता हूं कि हम जिनके लिए बात कर रहे हैं उनके लिए किसी ने कहा है कि झूठों ने झूठों से कहा सच बोलो, सरकारी फरमान हुआ है सच बोलो। उनके घर है झूठों की एक बहुत बड़ी मंडी, बाहर दरवाजे पे लिखा है सच बोलो। और हम जिस रोड की बात कर रहे हैं सांगाखेड़ा से सेमरी, वो रोड क्यों बने? वो बिल्कुल नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि सांगाखेड़ा की रेता अच्छी नहीं है। और बीजेपी के शासन में जिस घाट पे नर्मदा मैया या तवा मैया के तवा के रेत घाट पे रेत अच्छी है, रोड भाई भाई बनेंगे। है कोई रेत खदान है? रोड इसलिए नहीं बन रही है, अगर रेत अच्छी होती तो अब तक रोड बहुत अच्छी होती, डबल लाइन की होती। एक बनी है ना जहां ट्रैफिक नहीं है, उसके बाद भी डबल लाइन की बनी है।
तो ये सब उनके चरित्र हैं, चरित्र दिख रहे हैं। और मैं तो आप सबसे लोग से कह एक ही निवेदन कर रहा हूं कि अभी रोड के लिए संघर्ष था, रोड बन जाए, फिर हम सबकी समस्याओं के लिए हम सबको रोड पे आना पड़ेगा। आपके सामने, हमारे सामने दिल्ली में बॉर्डरों पे बैठे किसान हमारे दिख रहे हैं, वो नौ नौ महीने से वहां बैठे हैं। तो वो एक दिन मैं उनका इंटरव्यू सुन रहा था, तो वहां के किसान बोल रहे थे कि हम जिस चीज की खेती करते हैं उस चीज की रास्ता हम एक साल देखते हैं। वो ज्यादा किसान गन्ना उत्पादक किसान है, और गन्ना बिकने के बाद हमको पैसा मिलने में दो साल लगते हैं। तो हम जो फसल पैदा करते हैं उस फसल की राशि मिलने में हमको तीन साल लगता है। तो हम तीन साल तो इस मैदान में डटे रहेंगे, इसलिए यहां से हटने वाले नहीं है। और आज वो आंदोलन दिल्ली में जो बैठ चल रहा था, आज दिल्ली में जो आंदोलन हो रहा है उसकी पृष्ठभूमि ये थी कि सरकार को मजबूरी में हम किसानों की मूंग खरीदनी पड़ी, और अगर वहां आंदोलन नहीं होता तो ये सरकार बिल्कुल, जिस मंत्री ने, कृषि मंत्री ने मूंग बुआई, मूंग खरीदी करने का आश्वासन दिया, बीच में उन मंत्री जी को होशंगाबाद जिले के प्रभारी मंत्री से भी हटा दिया गया था। और जिस दिन से कृषि मंत्री कमल पटेल जी प्रभारी मंत्री से हटे, जिले में उनका एक भी दौरा नहीं हुआ। मैं आपसे बार बार निवेदन करता हूं, बहुत चीजें हैं। अभी हम जहां से पैदल आ रहे थे वहां पे हर गांव में दो दो तीन तीन ट्रांसफार्मर जले पड़े हैं और उनकी वसूली ऐसी हो रही है जैसे कि कोई जबरदस्ती किसानों के यहाँ से, कोई के यहाँ से ट्रैक्टर खींच के लेके आ रहे हैं, किसी के यहाँ से कुर्की कर रहे हैं, किसी की बैंक में खाता है तो उनका खाता होल्ड कर दिया जा रहा है। तो दूसरा, अभी रोड दिख ही रहे हैं, रोड को अच्छे करने के लिए टोल भी चालू कर रही है सरकार। सरकार के पास पैसा नहीं है, टोल चालू करके ही रोड को सुधारा सुधारे जाएंगे। वक्ता बहुत है, हमका मूल हमारी समस्या रोड की है, रोड निर्माण जल्दी से जल्दी करें। एक रोड और था जिसमें किसान सब कांग्रेस वाले पैदल चले थे, रामपुर से इटारसी, संघर्ष किया। आज आज हमारे सामने वही है कि जिस रोड पे कांग्रेस वाले पैदल चलेंगे वो रोड का निर्माण होगा। हम इस रोड पे पैदल चले हैं, शासन प्रशासन चेतेगा, नहीं तो आंदोलन सब वरिष्ठों के नेतृत्व में और बड़ा लड़ा जाएगा। सबका धन्यवाद। जय हिंद, भारत, जय कांग्रेस।
जिसकी कभी हमने आठ दस दिन पहले कल्पना नहीं की थी। आज इस सांगाखेड़ा सेमरी वाशिंगटन रोड पर हमारे साथ पैदल चली हमारी क्षेत्र की पूर्व विधायक श्रीमती सविता दीवान शर्मा जी, हमारे पूर्व प्रत्याशी भाई रणवीर पटेल जी, पूर्व नगर पालिका अध्यक्ष भाई संतोष मालवीय जी, पूर्व जनपद अध्यक्ष वीरेंद्र शर्मा जी, मंडलम कमेटी के अध्यक्ष घनश्याम चौधरी जी और हमारी नगर पालिका पिपरिया की पूर्व अध्यक्ष चाची कटकवार जी, चाची पचौरी जी, हमारे मातृशक्ति सिलावट जी और इस यात्रा के सबसे बुजुर्ग आदरणीय दादा माता वाले दद्दा जी को सादर प्रणाम चरण स्पर्श करते हुए मैं समस्त हमारे सुहागपुर ब्लॉक, बाबई ब्लॉक, रामपुर ब्लॉक के समस्त ब्लॉक अध्यक्ष, नगर अध्यक्ष, कसा, उमरखेड़ी, चौराहेट, सिलारी, बहारपुर, गोल, पमौरी, पाला देवरी, बोरना, लटाल खापा, रामनगर, पामली से लेके पुरमखेड़ी तक, इधर झालोन, गुलोन, मेघली, पमौरी से लेके सभी पूरे क्षेत्र के जो इन किसान भाइयों ने आज इस यात्रा को अपना सहयोग दिया, समर्थन दिया, अपना स्नेह दिया, मैं उनको समस्त कांग्रेस जनों की तरफ से धन्यवाद देता हूं। क्योंकि एक लाइन से चाचा ने सभा संबोधित की थी, मुझे भी एक लाइन याद आ रही है। दुष्यंत का एक शेर है, कौन कहता है कि आकाश में छेद नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उठा लो यारो। एक मैं तो नीरज के घर बैठने गया था, नीरज ने कहा भैया बहुत खराब रोड है, इससे पहले कोई आंदोलन शुरू हो आपको सांगाखेड़ा से सेमरी पे चलना चाहिए। मैंने पोस्ट डाली, पाला देवरी वाले साहब भैया ने उसका नामकरण कर दिया कि वाशिंगटन रोड। और जैसे ही वाशिंगटन रोड नाम आया, पूरी भाजपा में आग लग गई, पूरी भाजपा चिल्लाने लगी, मंजूर हो गया, मंजूर हो गया। हमने अपने हमारे आसपास भी लड़ैया रोए, हमने लड़ैया को पकड़ा, भैया कहाँ रो रहे, भैया हमें पता नहीं सेमरी को लड़ैया रो तो हम रोने लगे। तो हमने सेमरी वाले पकड़ो, पहचानी है, हम कहा ये कहाँ रोए, भैया हमें पता नहीं है, वो तो होशंगाबाद को रो रहा था, तो हम भी रोने लगे। हम होशंगाबाद को तो चाहे जब रो दे भैया क्या करें, नहीं रोए तो पद पे नहीं रहे हैं। तो वो जब कहते रोने लगे थे, जब कहते हंसने लगे थे, इस तरीके का यहाँ पर मूवमेंट था। मेरे भांजे जो हमारा गांव से कल मेरे साथ थे, कृतक और छोटा भांजा, मैं आभारी हूं। पूरे समय मैंने उनसे पूछा यार मुझे तो आता नहीं है ई टेंडिंग में टेंडिंग निकालना, तुम तो बताओ सही में हुआ है क्या। उन्होंने फटाफट पांच मिनट के अंदर बोले मामा जी दो मिनट रुको। उन्होंने Madhya Pradesh road corporation road development corporation की पूरी सूची इक्कीस तारीख की, बीस तारीख की और उन्नीस की निकाल के दे दी। कोई टेंडर मध्य प्रदेश में नहीं हुआ इस रोड का। अब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से कहता हूं, ये दादाजी की मूर्ति हाथ धर के मान खा जाओ, हम आभार सभा फिर निकालेंगे। अगर आज दिनांक तक भी अगर टेंडर हुए हैं, कितने के हुए और किसने लिए, हम ये दादाजी के सामने सौगंध करें, हम सबके सब अंडे जाएंगे।
में आरती करके अपने समापन और धन्यवाद सभा देंगे। एक लाइन याद आई कि कौन कहता है कि जयचंद अब पैदा नहीं होते। अरे एक नजर क्षेत्र में डालकर तो देखो यारो, जयचंदों की भरमार है और ऐसे बेवकूफ जिन्हें कुछ भी पता नहीं है, मगर वो होशंगाबाद वाले लड़ैया जो रो रोल लगी, इतना सदवासा रोड बन गया, जाके देखा कभी? उमर खेड़ी की पुलिया के बाद अगर तुम अगर एक कदम भी रिंग जाओ, एक कदम तुम्हारी गाड़ी चली जाए फोर व्हीलर पर, बताओ कहां है रोड, बताओ ना। हम अरे पैदल पैदल नहीं जा पा रहे, वो कह रहा रोड सब मंजूर हो गए, कहां के हो गए? अभी हमसे आदिवासी, हमारे क्षेत्र के आदिवासी भाई लोग कह रहे हैं कि एक यात्रा सिद्ध सिद्ध महाराज से भी निकालो, हमारी रोडें बनी थी, रोडें बनी पापड़ के जैसे पतली रोड बना दी और उन पर साल भर बाद उनमें गड्ढे भी हो गए और उनकी गिट्टियां हवा में उड़ने लगी। ये डेवलपमेंट आप कर रहे हैं। बहुत सारे अभी बातें यहां कहनी थी, लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा इस क्षेत्र के किसान भाइयों को, समस्त और सभी नगरवासियों को और हमारे सभी सहयोग सहयोगियों को, रामबाबू चाचा साहब भैया, हरिशंकर भाई, ओमकारी जी और वो तमाम साथी हमारे रामनाथ भैया, ये सब बैठे हैं जिन्होंने हमने सब कहा कि मिलना है और चलना है और चलने को तैयार हो गए। हमें भी नहीं मालूम था कि भीड़ आएगी कि नहीं आएगी, लेकिन आज आगे लगा और हमने फोन लगाया बुआ को, हमने कहा बुआ ऐसा ऐसा है, आपसे जितना चलते बने उतना चल रही हो, लेकिन आ जाइयो। लेकिन मैं समझता हूं कि कम से कम आठ सात आठ किलोमीटर आज आप चले और आज आप चलती रहे, इसलिए हम भी चलते रहे, वरना डगर बहुत कठिन थी। हमारे पिताजी ने बोला कि मुझे भरोसा है कोई चले नहीं चले, पर माता हमारे दादाजी जरूर चले, कि उन्हें बचाए राखियो, तुम्हारे सियाने बचे में कांग्रेसी जई बचे हैं। फिर और एक और जब हमारे हकीम चाचा हमसे दस कदम आगे चले, ऐसा लगा मुझे भी बीच बीच में ऐसा लगा कि अब शायद बड़ी मुश्किल हो गई, पर हकीम चाचा देख के हिम्मत आई। सभी साथी यहाँ पर बैठे हैं और भी आगे कई मूवमेंट हमें करना है, आगे बहुत लड़ाई लड़नी है, इसके लिए आप लोग तैयार रहें। जो भी आप आदेश करेंगे, यहाँ पर सभी जावा हमारे साथी बैठे, रणवीर भाई वगैरह सब बैठे, ये सब इनको लाने की जवाबदारी मेरी।
ऐसी कोई भी समस्या हो, और एक बात याद आई, जैसे रणवीर भैया ने कहा, जब मूंग बिके बिकवानी हो विधायक सांसद गायब, जब तुअर अपन ने बेची विधायक सांसद गायब, मूंग अपन ने पिछले दो साल तीन साल पहले बेची सांसद विधायक गायब, गेहूं खरीदी केंद्र बनवाना हो विधायक सांसद गायब, यूरिया डी ए पी सब station बनवाना हो या ट्रांसफार्मर रखवाना हो विधायक सांसद गायब। जब जब किसानों को उनकी जरूरत होती है एक भी बंदा नहीं देखता, और जब उनके खिलाफ कोई मूवमेंट होता है तो बहुत सारे लड़ैया रोने लगते हैं। कहां जाते हैं ये लोग? ये किनका काम है? क्षेत्र की मूंग दिलवाना उनका काम था। क्यों इस क्षेत्र में एक भी एक भी वेयर हाउस स्वीकृत, एक भी वेयर हाउस जो है आपने मंजूर नहीं किया? यहाँ के क्षेत्र के किसानों ने पचास पचास साठ साठ किलोमीटर दूर जाकर अपनी मूंग बेची। उन मूंग बेचने वाले किसानों की पीड़ा हम जानते हैं। हमने कनक और कुंडल संतो दादा के दो वेयर हाउस है, इनसे हमने कहा आप जगह बनाओ, कैसे भी इन्होंने जगह निकाली। बिंदिया वेयर हाउस में हमने जगह निकलवाई कि इस रोड पे के किसान कम से कम पैंतालीस या पचास हजार कुंटल की हमने जगह निकलवाई थी। माननीय तहसीलदार महोदय यहाँ सुन रहे हैं, माननीय एस डी एम मैडम पुरानी वाली थी, उनको मालूम है, आप नहीं आई है। लेकिन हुआ क्या कि माननीय विधायक को इस क्षेत्र से इतनी नफरत है और इस नगर से इतनी नफरत है कि यहाँ के किसानों को तो इटारसी छोड़ा, जरूर आदिवासी क्षेत्र के और आसपास के क्षेत्रों को जरूर श्री जी और उनमें जाने का मौका मिला। मैं आपसे कहना चाहता हूं, ऐसे विधायकों को बिल्कुल नकार दो। जब हम प्रभारी मंत्री को अगर क्षेत्र की समस्या नहीं सुनता, अगर हमारे संगठन की बात नहीं सुनता, अगर हमारे मान सम्मान की बात नहीं करता, तो हम कांग्रेसी हैं, अपने प्रभारी मंत्री से भी आंख में आंख मिला के बात कर लेते हैं। तुम भाजपा ही लड़ाइए, तुम तुम्हारे विधायक से इतने डरते हो कि अपने क्षेत्र की रोड पर का भी तुमने बनवाने का विरोध किया, गांव में जा जा के लोगों को फोन किए, मोबाइल पर वीडियो लॉन्च किए, शर्म से डूब मरो। ये ऐसे भाजपाइयों को मैं कहता हूं, आने वाले चुनाव में सबक सिखाओ, चाहे मेरे भाई हो, भतीजे हो या रिश्तेदार, आने वाले चुनाव में ऐसे लोगों की हमें जरूरत नहीं है। और याद रखो, जिस पार्टी का भी ये प्रचार करें, बिल्कुल खड़े हो गए, बिल्कुल खड़े हो गए इनका विरोध करो कि जब सड़क की बात आई थी तो आपका समय बहुत ज्यादा हो गया है, फिर किसी दिन अपन बात करेंगे। आज आप समस्त लोगों को होशंगाबाद से पचमढ़ी तक समस्त कांग्रेसी साथी जहां पधारे हैं। क्योंकि ये विधानसभा का कार्यक्रम था, इसलिए विधानसभा के सभी साथियों की तरफ से मैं बाहर से पधारे सभी हमारे अतिथियों का मैं स्वागत करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं कि आप लोगों ने हमारी परेशानी को समझा। ये जीवन रेखा है इस क्षेत्र की, और अगर ये जीवन रेखा नहीं बनी तो इससे भी बड़े आंदोलन करने के लिए हम तैयार रहेंगे। जय हिंद।
भाई साहब, आज जो सांगाखेड़ा से सेमरी हरचंद मार्ग को खराब स्थिति में है, इसको लेकर आपके द्वारा ये यात्रा निकाली जा रही, क्या उद्देश्य है?
इसका उद्देश्य है अंधी गूंगी बहरी जो मध्य प्रदेश की सरकार है उसका ध्यान दिलाना। ये जो मार्ग है ये करीब पच्चीस गांव तो इसमें सोहागपुर विधानसभा के जुड़े हैं और करीब पच्चीस गांव इसमें उदयपुरा विधानसभा के आते हैं।
हम्म।
जो किसान अपनी मंड माल लेकर मंडी सेमरी हरचंद भी पहुंचते हैं और मंडी इटारसी भी इसी रास्ते से बहुत सारे किसान जाते हैं।
हाँ।
ये लाइफलाइन रोड है इस क्षेत्र की, लेकिन विधायक जी विधायक जी इसलिए इसकी अनदेखी कर रहे हैं क्योंकि ये जो क्षेत्र है ये कांग्रेस का बड़ा मजबूत गढ़ है जिसे विधायक पंद्रह साल में नहीं तोड़ पाए, इसलिए इतनी बड़ी रोड की अनदेखी की जा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
विधायक जी का की जो विफलता है उसका उसको ध्यान दिलाने के लिए मध्य प्रदेश शासन की यात्रा हम इतनी गर्मी में इतनी उमस में निकाल रहे हैं।
कुछ भाजपा के लोगों का कहना है कि ये फोकट की राजनीति है, ये रोड पे जो मतलब ये पदयात्रा कर रहे हैं सिर्फ दिखावा है, ऐसा कुछ नहीं है, टेंडर हो गया है।
झूठ झूठ और सिर्फ झूठ की बातें ये करते हैं। दो साल पहले आपके सेमरी हरचंद में थाना बन गया था, विधायक जी ने माला पहन ली थी। दो साल पहले सेमरी हरचंद नगर परिषद बन गई थी, विधायक जी ने माला पहन ली थी। दो साल पहले यहाँ एक सब स्टेशन बन गई थी जो आज गुजरखेड़ा में बनी है। तो झूठ हम बोल रहे हैं या वो बोल रहे हैं? पिछले आठ दिन में एम पी आर डी सी के द्वारा, Madhya Pradesh road development corporation के द्वारा एक भी टेंडर जारी नहीं किया गया और ये कह रहे हैं हमने टेंडर लगा दिया। बताएं ना कहाँ टेंडर लगा है और किस कंपनी को हुआ है और कितने में हुआ है, ये बताएं आप आके। और आप तो हम कह रहे हैं कि आठ दिन के अंदर आप भूमि पूजन करा दें इस रोड का, हम धन्यवाद यात्रा निकालेंगे।
हम्म।
सभी कांग्रेसी जो यहाँ पर हैं सब धन्यवाद यात्रा निकालेंगे, विधायक जी के स्वागत करेंगे। आठ दिन में आप भूमि पूजन कराओ इस रोड,
जैसे अभी अगर तत्काल में कोई ऐसा नहीं होता, रोड बनने की कोई सिचुएशन में आगे क्या कार्रवाई की जाएगी आप?
फिर कोई आंदोलन करेंगे, फिर कोई मध्य प्रदेश स्तर पर जो ध्यान आकर्षण के लिए फिर कोई कार्रवाई करेंगे।
श्रीमान जी, अभी सेमरी हरचंद में प्रभारी मंत्री का कार्यक्रम हुआ था। उस दौरान विधायक जी ने वंदे मातरम भारत माता जी के खिलाफ कार्यकर्ताओं को डांटा था कि आप बंद करिए ये नारेबाजी। उस संबंध में आप क्या कहेंगे?
विधायक जी ने केवल इसलिए वंदे मातरम बंद कराया, भारत माता की जय बंद कराई कि वो चाहते थे कि ये सारे लोग विधायक जिंदाबाद के नारे लगाएं।
विधायक जिंदाबाद के नारे लगाएं, इसलिए उनको ये रास नहीं आया कि प्रभारी मंत्री जी के सामने कोई भारत माता का, इन्हें भारत माता या वंदे मातरम या गौ माता या अयोध्या, ये केवल चुनाव के समय याद आते हैं, बाकी समय इन्हें खुद की जय जयकार अच्छी लगती है।
अभी सांगाखेड़ा में विधायक जी का एक कार्यक्रम था कुछ दिन पहले, उसमें विधायक जी ने खुले रूप से कहा था कि मुझे कम वोट मिली है इसलिए मैंने ये रोड रुकवा दी गई। इस संबंध में क्या कहेंगे आप?
वही हम कह रहे हैं, दो मुहे सांप हैं, एक जो बड़ा सांप है वो कहता है मैं नहीं बनने दूंगा, और उसके जो सफोले हैं ये पिछले दो दिन से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पर आके कह रहे हैं कि मंजूर हो गया, मंजूर हो गया। मैं उनसे कहना चाहता हूँ पहले अपने बड़े सांप से तो पूछ लो सच्चाई क्या है।